नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pathfinder पर। सो, भारत की एनर्जी सिक्योरिटी के लिए एक और बड़ा चिंता का विषय सामने आया है। India का सबसे largest supplier of crude oil that is Russia, वो अब नए नए तरीके ढूंढ रहा है कि किस तरीके से ऑयल के ऊपर discount को कम किया जाना चाहिए। इसके पहले ही उन्होंने डायरेक्टली discounts को तो कम करना शुरू कर ही दिया था, लेकिन हाल ही में उनके द्वारा एक नया तरीका निकाला गया है जिसमें कि वो अपनी टैक्सेशन पॉलिसी को चेंज कर रहे हैं। कच्चे तेल पे किस तरीके से टैक्स लगाया जाता है उसमें बदलाव ला रहे हैं, सो that जो टैक्स है वो बढ़ जाएगा एंड ऑटोमेटिकली जो crude oil के ऊपर discount है वो कम हो जाएगा। आप लोग यहां पे देख पाएंगे ये वाली खबर सबसे पहले वेस्टर्न मीडिया के द्वारा कवर करी गई थी। Russia plans to lower oil export discount to twenty dollar per barrel. और दोस्तों ये वाला जो ऑयल discount था ये असल में पहले ट्वेंटी फाइव डॉलर्स पर बैरल के हिसाब से चल रहा था, लेकिन वो इसको अब कम करते हुए ट्वेंटी डॉलर्स पर बैरल पे लेकर आना चाहते हैं। एंड ऑब्वियसली ये India के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, इसीलिए Indian news media Economic Times ने भी इसको कवर किया कि India to feel the oil pinch as Russia looks to lower crude discount to twenty dollar per barrel. इसी चीज के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं कि इसका इंपैक्ट India के ऊपर क्या पड़ने वाला है एंड ऑल्सो अब से आगे से India की जो रणनीति है वो किस प्रकार की होने वाली है, सो that India की जो एनर्जी एंड ऑयल सिक्योरिटी है वो हैम्पर ना हो सके। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है Anirudh. यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को पाना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए Telegram Channel के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों बताना चाहूंगा कि आज से एग्जैक्टली दो दिन के बाद एक अगस्त से नया उड़ान बैच आप सभी के लिए शुरू किया जा रहा है, आरंभ किया जा रहा है, जिसमें कि नौ सौ से भी अधिक घंटे की क्लासेस आपको अवेलेबल करवाई जाएंगी। एक वन स्टॉप सोल्यूशन है। सीसैट की और जीएस की दोनों की क्लासेस अवेलेबल होंगी। प्रीलिम्स और मेंस को टारगेट रखते हुए इन क्लासेस को डिजाइन किया गया है और मेंस और प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज भी आपको इन्हीं क्लासेस में अवेलेबल करवाई जाएंगी। और ये पूरा का पूरा बैच आपको अवेलेबल हो रहा है at only and only eight thousand rupees, जो कि India का सबसे अफोर्डेबल और सबसे कॉम्प्रिहेंसिव upsc सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी का बैच है। इसमें एनरोल कीजिएगा before thirty first of July and you can enroll using the coupon code ANIUPSC so that आपको यहाँ पे मैक्सिमम discounts अवेलेबल हो सकें। ऑल राइट, सो अगर हम लोग बात करते हैं कि Russia के द्वारा जो अनाउंसमेंट करी गई है वो क्या है। So finance ministry of Russia is planning to cut the discount to twenty dollar per barrel from twenty five dollar per barrel that it presently uses to decide taxes on the country's crude oil export. So ये वाला जो स्टेटमेंट है Russia के जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं एंटोन सिलोनोव, उनके द्वारा ये स्टेटमेंट दिया गया है। Russia ऐसा क्यों कर रहा है, इसके पीछे दो तीन कारण हैं जो कि उनकी डोमेस्टिक इकोनॉमी से ही कारण सामने आते हैं। सबसे पहले उन्होंने कहा कि देखिए ऑयल एंड गैस रेवेन्यूज में Russia ने इस साल जो है वो एट ट्रिलियन रूबल्स का कलेक्शन किया है, यानी कि ऑयल एंड गैस बेचते हुए उन्होंने इतना कलेक्शन किया है जो कि अप्रोक्सीमेटली अट्ठासी पॉइंट पाँच बिलियन डॉलर्स के आसपास का है। और ये कलेक्शन उन्होंने तब करा है अगर उनका जो प्राइस का, एक बैरल का प्राइस है वो 80 डॉलर के आसपास है। लेकिन Russia ने साथ में ये भी कहा कि ये वाला जो हमने इतना सारा रेवेन्यू यहां से इकट्ठा किया है, this is actually 47% lower year on year in the first six months of 2023, यानी कि पिछले साल के पहले छह महीने की तुलना में इस साल के पहले छह महीने में हमें जो रेवेन्यू देखने को मिला है वो सैंतालीस प्रतिशत घटता हुआ देखने को मिला है और ये बहुत बड़ी चिंता का विषय बन चुका है रशियन इकोनॉमी के लिए। साथ ही में बहुत सारे पश्चिमी देशों के द्वारा लगाए गए प्रतिबंधों की बात करें, उसके बाद बहुत सारे फाइनेंशियल मार्केट्स Russia के लिए बंद हो चुके हैं एवर सिंस जो प्राइस कैप वगैरह लगाया गया है। इसी के चलते प्रॉब्लम Russia को यह आ रही है कि उनकी जो चल रही मिलिट्री कैंपेन है उसको स्पॉन्सर करने के लिए उनके पास, गवर्नमेंट के पास बेसिकली पैसा कम पड़ रहा है और इसीलिए जो वहां पे लगाया जा रहा टैक्स था, जो बेसिकली क्रूड पे लगाया जा रहा टैक्स था, उसको अब वो लोग कम करने वाले हैं, मतलब कि टैक्स के डिस्काउंट को कम करने वाले हैं। इन इफेक्ट जो आपका इफेक्टिव टैक्स होगा वो बढ़ जाएगा। सो discount is 25 dollar पर बैरल करंटली, लेकिन उसको ये कम करके 20 डॉलर पर बैरल पे लाने वाले हैं। बल्कि उन्होंने साथ में ये भी कहा we are also considering further measures to improve the calculation of taxes on oil exports. ये फर्दर मेजर्स क्या होने वाले हैं इसके बारे में जानकारी उनके द्वारा नहीं दी गई है। ये चीज हम इस महीने में लगातार देखते आ रहे हैं। जुलाई के पहले ही हफ्ते में हमने देख लिया था कि जो डायरेक्ट discount Russia ऑफर कर रहा था कच्चे तेल पे भारत के लिए, वो कम करते हुए मात्र चार डॉलर पे आ चुका था। उसके पहले एक टाइम ऐसा था जब पिछले साल अक्टूबर तक ये डिस्काउंट थर्टी डॉलर्स पर बैरल को भी टच कर चुका था, लेकिन उसके बाद से ये कम ही होता रहा है। लेकिन फाइनली अब ये जो डिस्काउंट है केवल चार यूएस डॉलर पर बैरल पर आ चुका है। इनफैक्ट जो Russia के द्वारा भारत से जो शिपिंग कॉस्ट चार्ज करी जा रही थी वो भी Russia ऑलमोस्ट दो गुना की शिपिंग कॉस्ट ले रहा था। बहुत सारे एनालिस्ट और एक्सपर्ट्स का यह कहना है कि अगर हम लोग रॉटरडैम से शुरू करते हुए पर्शियन गल्फ तक पहुंचते हैं तो जो यहां पे टोटल खर्चा आता है उसमें जितना भी खर्चा आता है Russia उससे ऑलमोस्ट दो गुना खर्चा ले रहा है भारत से, जबकि जो यहां पे कॉस्ट है वो अप्रोक्सीमेटली सिमिलर ही होनी चाहिए। उसके बाद हमने देखा कि जुलाई के जस्ट आज से एक हफ्ता पहले रशियन गवर्नमेंट ने कहा कि हम लोग ऑयल कोटास के ऊपर बेसिकली एक कैपिंग लेकर आना चाहते हैं, ऑयल एक्सपोर्ट्स के ऊपर कोटाज को लगाना चाहते हैं। और ये भी Russia ने इसीलिए कहा था because जो ऑयल का दाम था वो बढ़ रहा था। Russia फेल्ट कि अगर हम लोग ऑयल एक्सपोर्ट्स के ऊपर कोटाज को इंपोज कर देते हैं तो उस केस में हम लोग इस दाम को और ऊपर लेकर जा सकते हैं। इसके बाद Russia ऑलरेडी सप्लाई कट को भी प्लान कर रहा है, जिसको कि उन्होंने एक छोटे लेवल पे तो इंप्लीमेंट कर ही दिया है और ये वो चाह रहे हैं कि इस ऑयल कट को और ज्यादा आगे बढ़ाया जा सके, सो दैट इफेक्टिवली जो ऑयल का दाम है वो ओपन मार्केट में बढ़ सके। आपने अगर फॉलो नहीं किया तो बता दूं कि जून के महीने के आखिरी पार्ट ऑफ द जून में हम देखते आ रहे हैं कि जो ऑयल में जो रैली है वो शुरू हो चुकी थी और अभी कच्चा तेल काफी अच्छे लेवल्स पे चल रहा था। तो Russia बेसिकली ये चाह रहा है कि किसी भी तरीके से जो ऑयल का दाम था, जो कि ऑलमोस्ट एक साल तक बहुत कम रहा, उसको वापस अपने लेवल्स पे लाया जा सके, सो दैट रशियन इकोनॉमी को जो एक साल में डिस्काउंट्स वगैरह की वजह से नुकसान हुआ है वो अब उनको आगे भुगतना ना पड़े। लेकिन ये बात तय है कि इसका सबसे बड़ा इंपैक्ट अगर किसी पे होगा तो India के ऊपर होगा। चाइना भी इतना नेगेटिवली अफेक्टेड नहीं होगा, बिकॉज जून के महीने का जो डेटा सामने आया है, 60% of all Russian Ural oil export was actually done only to India. China में केवल 7% ही यहां पे देखने को मिला था। चाइना में एक तो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की जो डिमांड है बहुत बढ़ चुकी है, जिसकी वजह से वहां पे इलेक्ट्रिफिकेशन की तरफ पुश काफी बढ़ चुका है, और वैसे भी चाइनीज इकोनॉमी काफी खस्ता हालात में चल रही है, जिसकी वजह से वहां पे ओवरऑल जो एनर्जी की डिमांड है वो काफी गिर चुकी है। लेकिन India के केस में ऐसा नहीं है, इसीलिए सबसे बड़ा जो इंपैक्ट होगा वो यहाँ पे भारत के ऊपर पड़ने वाला है। सो India की रणनीति काफी सिंपल है कि do not put all your eggs in one basket, क्योंकि रशियन ऑयल अब धीरे धीरे एक्सपेंसिव होता जा रहा है, तो India को अपने जो ट्रेडिशनल सोर्सेज थे, जहां से हम लोग पहले कच्चे तेल को खरीदते थे, जैसे कि Iran, Iraq, Saudi Arabia, UAE, वहीं से हमें कच्चे तेल को दोबारा खरीदना शुरू करना चाहिए। और this is the most opportune moment for India, because फिलहाल जो मानसून चल रहा है इस टाइम पे India में डिमांड कम होती है। अगर हम आज ही इन डील्स को फाइनलाइज कर लेते हैं तो आगे जाकर के जब हमारी डिमांड बढ़ने वाली है, ड्यूरिंग विंटर्स हमारी डिमांड बढ़ने वाली है, तो उस टाइम पे हम लोग बेसिकली सुरक्षित हो जाएंगे, हमें किसी और के ऊपर डिपेंडेंट नहीं होना पड़ेगा। आपकी दोस्तों इसको लेकर क्या राय है, मैं डेफिनेटली जानना चाहूंगा कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले बताना चाहूंगा कि ऑप्शनल्स कार्निवल शुरू हो चुका है। पीएसआईआर, ज्योग्राफी, हिस्ट्री और एंथ्रोपोलॉजी जैसे ऑप्शनल्स आप लोगों के लिए अनाउंस कर दिए गए हैं। अगर आप इसमें एनरोल करना चाहते हैं आप सेपरेटली एनरोल कर सकते हैं। ध्यान रखिए, you can use the coupon code ANIUPSC। Optional select करने में आपको तकलीफ हो रही है, मेरे Telegram Channel पे जाइए, हमने वहां पे तरीका बताया है कैसे आप उसको रिजॉल्व कर सकते हैं और वहां पर जाकर के भी आप अपनी ऑप्शंस को फिर चूज कर सकते हैं। आप चाहें तो इसको कॉम्बो में भी परचेज कर सकते हैं along with the GS course, and पंद्रह हजार रुपए में आपको ये जीएस और ऑप्शनल दोनों ही अवेलेबल करवा दिए जाएंगे। Thank you so much for listening, stay tuned and.